नमस्कार बच्चों, आज हम हिंदी रिमझिम पाठ्य पुस्तक से पाठ तीन, किरमिच की गेंद का अध्ययन करने वाले हैं। गर्मी की छुट्टियाँ थी। दोपहर के समय दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में आकर गिरी। जिस प्रकार आपने अपनी गर्मी की छुट्टी का आनंद लिया, उसी प्रकार दिनेश भी अपने घर में बैठा गर्मी की छुट्टी में कोई कहानी पढ़ रहा था। जब कोई वस्तु उसके बगीचे में आकर गिरी, वह तुरंत समझ गया कि वह वस्तु क्या हो सकती है। किंतु उसे देखने की इतनी जल्दी थी कि वह तुरंत बरामदे की चिक सरकाकर बगीचे की ओर भागा। चिक मतलब तिनके का बना एक पर्दा। अरे अरे बेटा, कहाँ जा रहे हो? बाहर लू चल रही है। दिनेश की माँ वहीं बैठकर मशीन चला रही थी। वह रुक गई। उसने ज़ोर से आवाज़ दी, कहाँ जा रहे हो? बाहर लू चल रही है। लू अर्थात बहुत गर्म हवा चल रही है। दिनेश इतनी जल्दी में था कि उसने अपने पैरों में चप्पल भी नहीं पहनी। जून का महीना था। धरती तवे की तरह तप रही थी, अर्थात बहुत गर्म हो गई थी। वह तेज़ी से उस चीज़ को देखने के लिए भाग रहा था। वह कहाँ पहुँचा? अपने बगीचे में। सामने के बगीचे में क्यारियों में क्या लगे थे? भिंडी के ऊँचे ऊँचे पौधे लगे थे और एक और सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। ऊँचे पौधे जो ऊंचाई में होते हैं और सीताफल की घनी बेल। बेल का अर्थ होता है किसी वस्तु के सहारे से जो बेल ऊपर की तरफ़ निकलती है। बेल धीरे धीरे फैलती है ऊपर की तरफ़, लेकिन किसी वस्तु के सहारे से। तो वह बेल फैली हुई थी। उसने सब तरफ़ देखना शुरू कर दिया। वहीं केले के पेड़ थे। वह जल्दी जल्दी भिंडियों के पौधों को पलटने लगा। उसने सीताफल की बेल भी छान मारी। छान मारी अर्थात उसे अच्छे से देख लिया, किंतु उसे वहाँ भी कुछ नहीं मिला। बराबर में घूस ने गड्ढे बना रखे थे। घूस चूहों की जाति का एक प्रकार का जीव होता है, जो चूहों की तरह दिखता है, किंतु उसमें ताकत ज़्यादा होती है, उसका साइज़, आकार भी बड़ा होता है। उसने देखा वहाँ पर बिल्कुल नई चमचमाती किरमिच की गेंद पड़ी है। किरमिच की गेंद, चमचमाती का अर्थ हो गई नई, चमकती हुई, और किरमिच एक तरह का कपड़ा होता है, मोटा कपड़ा, जिसका प्रयोग अक्सर वस्तु की मजबूती बढ़ाने के लिए किया जाता है। दिनेश ने तुरंत उसे हाथ में उठा लिया। गेंद बिल्कुल नई थी। उसे देखकर समझ नहीं आ रहा था कि किसने यहाँ फेंका होगा। उसने नज़र उठाकर अपने आसपास भी देखा, बगल की तीन मंजिली इमारत की ओर भी देखा, तीन मंजिली अर्थात तीन मंजिल वाली इमारत की ओर देखा। किसी ने वहाँ से फेंका होगा, लेकिन सब तरफ़ धूप चिलचिला रही थी, मतलब तेज धूप चमक रही थी, तो गर्मी की दोपहर में इसे कौन फेंक सकता है।
उसने मन ही मन अपने दोस्तों के नाम दोहराए, लेकिन उसे समझ नहीं पाया ये गेंद किसकी हो सकती है। उसने क्या किया, उसे संभाल कर रख लिया और बहुत ही ईमानदारी से उसके मन में विचार आया कि शाम को जब सभी बच्चे खेलने के लिए इकट्ठा होंगे तो मैं सबसे पूछ लूँगा यह गेंद किसकी है और मैं उसे दे दूँगा। उसने ऐसा ही किया। जब शाम को सब बच्चे खेलने के लिए इकट्ठा हुए, कहाँ इकट्ठा हुए? क्लब में। क्लब क्या होता है? किसी एक ही विचार से एक जगह पर जब हम मिलते हैं, एक समूह में बात करते हैं, उसे क्लब कहते हैं। तो गर्मी की छुट्टियों में बच्चों ने अपने खेलने की सुविधा के लिए एक क्लब बना लिया था। सभी बच्चे अपने खेलने के सामान वहीं रखते थे। उस क्लब में जाकर वह पूछ लेगा, ऐसा सोचकर उसने गेंद रख ली। जब शाम को सब लोग इकट्ठा हुए तो उसने पूछा, सारे दोस्तों से उसने पूछा, लेकिन सभी लोग बोलने लगे, यह गेंद मेरी है, यह गेंद मेरी है। किंतु दिनेश बिल्कुल नहीं हड़बड़ाया, क्योंकि उसने पहले सोच के रखा था कि यह गेंद उसी को मिलेगी जो इस पर लगे निशान के बारे में बताएगा। अगर आपकी गेंद खोई है तो आप पहले निशान बताइए, फिर मैं आपको यह गेंद दे दूंगा। सुधीर, अनिल, अरविंद, आनंद सभी इस गेंद को लेना चाहते थे। सब अपनी अपनी बात कह रहे थे। तभी वहां दीपक आया। दीपक उस मित्र की टोली का ही एक बच्चा था, किंतु वो थोड़ा अधिक चालाक और चतुर था। दीपक अपनी बात मानने के लिए सबसे जिद करने लगा। वह बार बार कहने लगा, यह गेंद मेरी है। अब तो सुनील, दीपक और सुधीर ने एक गुट बना लिया, मतलब वो एक समूह में हो गए। दिनेश ने सोचा ऐसे लड़ाई बढ़ जाएगी और गेंद किसी को मिलेगी भी नहीं। उसने तुरंत कहा, अब चुप हो जाओ, बंद करो झगड़ा, अब सब हम लोग मिलकर इस गेंद से खेलेंगे। पाँच मिनट के भीतर ही खेल आरंभ हो गया। लेकिन जैसे ही खेल आरंभ हुआ, गेंद जोर से उछली और सड़क के उस पार स्कूटर की टोकरी में जा गिरी। कौन सी स्कूटर? जो तेजी से रास्ते पर जा रही थी। पहले तो सारे बच्चे चिल्लाते हुए स्कूटर के पीछे भागे, लेकिन वो बाद में समझ गए कि उसके पीछे भागना बेकार है और सभी एक दूसरे को देखकर जोर से हंसने लगे। धन्यवाद बच्चों।